आज की रेसिपी बहुत ही ईजी और खाने में एकदम टेस्टी है। इसे बनाने के लिए एक पैन में थोड़ा बटर डाल लो और जैसे ही बटर पिघल जाए तब हम यहाँ पर दो ब्रेड लेंगे और इन्हें पिघलते हुए बटर के ऊपर रख देंगे। अब आप ब्रेड को पूरे पैन में जहाँ जहाँ पर बाकी का बचा बटर है घुमा लेंगे। इससे ब्रेड बटर को सोख लेगा और अच्छे से सिक जाएगा। जब ये एक साइड से सिक जाए तो दूसरी तरफ से पलट लेंगे। इधर भी ऐसे ही थोड़ा सा बटर लगाकर सेक लेंगे। अब हमारे ये दोनों ब्रेड एक साइड से तो सिक गए हैं, लेकिन दूसरी साइड से अभी भी कच्चे ही हैं, इसलिए एक ब्रेड को निकाल कर मैंने अलग रख लिया है और दूसरा जो पैन में है इसके ऊपर हल्का सा बटर लगाएंगे और उलट पलट कर सेक लेंगे। ऐसे ही जो ब्रेड हमने निकाल कर अलग किया था उसे भी सेक लेंगे। जब दोनों ब्रेड दोनों ही साइड से सिक जाए तब हम इस पर शुगर डाल लेंगे। जैसा मीठा आप खाना पसंद करते हैं उसी हिसाब से एक या फिर दो चम्मच चीनी का डाल लें। ऊपर से डाल देंगे इलायची पाउडर। इलायची पाउडर से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। मेरे पास इलायची पाउडर तो नहीं था तो मैंने इलायची के सीड्स निकाल कर अपने आप से ही पाउडर बनाने की कोशिश की, जो मुझसे अच्छे से कुट नहीं पाए। और दूसरे वाले ब्रेड को इसके ऊपर रख देंगे। अब हम दोनों ब्रेड के ऊपर धीरे धीरे करके दूध डालेंगे। ध्यान रहे एक साथ आपको बहुत सारा दूध यहाँ पर नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा करके ही डालें, इससे ब्रेड दूध को सोख लेगा। फिर इसे दूसरी साइड से पलट लेंगे और इधर भी ऐसे ही दूध डाल लेंगे। दोनों ही साइड दूध डालने के बाद आपको इन्हें नहीं पलटना है। अब अच्छे से पकने के बाद इन्हें पैन से बाहर निकाल लेंगे। तो अब ये रेडी है और मैंने इन्हें एक प्लेट में निकाल लिया है। अब इसके ऊपर आपके पास बादाम या पिस्ता है तो डाल ले, वरना आप इसे ऐसे ही खाएं, बहुत ही मस्त लगता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब।